नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों, uttarakhand में khel mahakumbh की शुरुआत होने वाली है कुछ ही दिनों में, उसी से जुड़ी ये खबर आई हुई है। देखिए कैसे आपने पता करना है कि आपके न्याय पंचायत में जहाँ भी आपके जिस गांव में भी आप रहते हैं, आपके गांव के खेल कब होंगे, जहाँ आप रहते हैं वहाँ आपने किस तारीख को जाना है खेलने के लिए, ये आपको कैसे पता करना है, ये आपको मैं कुछ ही देर में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको खबर पढ़ के सुना देता हूँ, वीडियो में बने रहें। देखिए, khel mahakumbh में राष्ट्रीय खेलों का रिकॉर्ड तोड़ने वालों को एक लाख रुपए मिलेंगे। देखिए, इस बार जो राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ेंगे तो उनको एक लाख रुपए की धनराशि दी जाएगी। देखिए, बाकी जो फर्स्ट सेकंड थर्ड जो आते हैं, जैसे न्याय पंचायत में आएंगे, ब्लॉक में आएंगे और जिला स्तर में आएंगे, उनको तो उनके जो मेडल और जो पुरस्कार राशि मिलती है वो तो मिलेगी। ये राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ने पर ये एक लाख रुपए राशि मिलेगी। देखिए, राज्यपाल इकतीस अक्टूबर 2023 को हल्द्वानी के गौलापार स्टेडियम से करेंगे खेलों की शुरुआत। इकतीस अक्टूबर से खेलों की शुरुआत होने वाली है khel mahakumbh की। तो जितने भी भाई सुन रहे हैं, देखिए, khel mahakumbh में राष्ट्रीय खेलों का रिकॉर्ड तोड़ने वाले खिलाड़ियों को प्रोत्साहन के रूप में एक लाख रुपए मिलेंगे। राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह इकतीस अक्टूबर 2023 को हल्द्वानी के गौलापार स्टेडियम से खेलों की शुरुआत करेंगे। खेल एवं युवा कल्याण मंत्री रेखा आर्य द्वारा कहा गया है कि राज्य भर में इसमें साढ़े चार लाख खिलाड़ी प्रतिभाग करेंगे। न्याय पंचायत स्तर पर पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर रहने वाले खिलाड़ियों को पहली बार नकद धनराशि से पुरस्कृत किया जाएगा। खेल मंत्री ने मीडिया सेंटर में पत्रकारों से वार्ता में कहा कि छियानवे विकास खंडों, छः सौ बासठ न्याय पंचायतों और सभी जिलों में विभिन्न प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएंगी। तो पूरे uttarakhand में ये प्रतियोगिताएं होनी है। आप जिस ज़िले में भी रहते हैं, जिस ब्लॉक में भी रहते हैं, तो आपके भी ब्लॉक में न्याय पंचायत के खेल होंगे। अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने पता करना है अपने यहाँ खेलों का। देखिए, khel mahakumbh में खिलाड़ियों को न्याय पंचायत स्तर पर तीन करोड़ सत्ताईस लाख से अधिक की धनराशि पुरस्कार पुरस्कार के रूप में दी जाएगी। ब्लॉक स्तर पर दो करोड़ चौंसठ लाख से अधिक, जिला स्तर पर एक करोड़ छियालीस लाख व राज्य स्तर पर तेईस लाख से अधिक की धनराशि पुरस्कार के रूप में दी जाएगी। मंत्री रेखा के रेखा आर्य के मुताबिक विजेता प्रतिभागियों को सात करोड़ बासठ लाख रुपए से अधिक की पुरस्कारी पुरस्कार दिए जाएंगे। देखिए आगे क्या जानकारी दे रखी है यहाँ पे। खेल मंत्री रेखा आर्य के मुताबिक इस साल इकतीस अक्टूबर से 30 दिसंबर 2023 तक होने वाले khel mahakumbh में विजेता खिलाड़ियों को दी जाने वाली पुरस्कार की धनराशि बढ़ाई गई है। न्याय पंचायत स्तर पर पहले स्थान पर रहने वाले खिलाड़ी को तीन सौ रुपये, दूसरे पर दो सौ रुपये और तीसरे स्थान पर रहने वाले को एक सौ पचास रुपये दिए जाएँगे, जबकि ब्लॉक स्तर पर पहले स्थान पर तीन सौ रुपये से बढ़ाकर पाँच सौ रुपये, दूसरे स्थान पर दो सौ रुपये से बढ़ाकर चार सौ रुपये और तीसरे स्थान पर एक सौ पचास से बढ़ाकर तीन सौ रुपये कर दी गई है। जिला और राज्य स्तर पर भी पुरस्कार की राशि को बढ़ाया गया है। जिला स्तर पर पहले स्थान पर रहने वाले को आठ सौ, दूसरे स्थान पर छः सौ और तीसरे स्थान आने पर चार सौ की पुरस्कार राशि दी जाएगी। राज्य स्तर पर पहले स्थान वाले को पंद्रह सौ रुपये, दूसरे को एक हज़ार रुपये और तीसरे स्थान आने वाले को सात सौ रुपये की पुरस्कार राशि दी जाएगी। दोस्तों, ये तो पुरस्कार राशि वो है जो अपने ब्लॉक स्तर में, न्याय पंचायत स्तर में जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो आएँगे उनको पुरस्कार राशि ये मिलेगी। बाकी अगर आप राज्य स्तर में जो नेशनल रिकॉर्ड जो होता है उस रिकॉर्ड को अगर तोड़ते हैं तो आपको एक लाख रुपए की राशि दी जाएगी। तो ये जानकारी आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों, इन खेलों में निकलने के लिए सबसे पहले शुरुआत में न्याय पंचायत स्तर पर खेल होंगे आपके यहाँ। उसके, उसमें जो जीतेंगे उन खेलों में तो उनको ब्लॉक स्तर में खिलाया जाएगा। ब्लॉक स्तर में उनके खेल होंगे। जब ब्लॉक स्तर में वो जीत जाएँगे तो उसके बाद वे जिला स्तर में जाएँगे और जिला स्तर में जो जीतेंगे, जो जिला स्तरीय खेल खेल में जो जीतेंगे तो वे राज्य स्तरीय खेल में जाएँगे। तो इस प्रकार से ये खेल होने वाले हैं। देखिए, अब आपने कैसे पता करना है कि आपके यहाँ पर किस तारीख में खेल होने हैं। इकतीस अक्टूबर से ये शुरुआत होनी है खेल की। आपने क्या करना है, सबसे पहले जो भी आपके नज़दीक में जो इंटर कॉलेज है वहाँ आप जाएंगे। इंटर कॉलेज में आप जाएंगे तो वहाँ आप sports टीचर से मिलेंगे, क्योंकि ये सभी सरकारी स्कूलों में जो sports टीचर हैं उनको ये जानकारी दे गई है, दे दी गई है कि कब कब उनके एरिया में खेल होने हैं। तो आप sports टीचर से मिलेंगे और उनको अपने गांव का नाम बताएंगे, तो उनसे आप पूछ सकते हैं कि आपके गांव के किस तारीख पे खेल होने हैं। वो आपको बता देंगे कि आपके तारीख को, आपके गांव के किस तारीख में खेल होने हैं, तो आपने उसी तारीख में जाना है। और उनसे आप ये भी जानकारी जुटा लीजिएगा कि आपने क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, जैसे आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी ओरिजिनल भी साथ में लेके जाएंगे और फ़ोटोकॉपी भी साथ में लेके जाएंगे। आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, अपनी फ़ोटो भी लेके जाएं और जन्म प्रमाण पत्र की फ़ोटोकॉपी, इस प्रकार के जो भी डॉक्यूमेंट हैं आपके वो डॉक्यूमेंट वहाँ लेके भी जाएंगे साथ में। और ये जानकारी आप वहाँ sports टीचर से जुटा भी सकते हैं। अगर आपको sports टीचर से जानकारी नहीं मिल पाती है तो अपने ब्लॉक के कार्यालय में जाएंगे आप। ब्लॉक कार्यालय में जब आप जाएंगे तो वहाँ आपके ब्लॉक कार्यालय में आपके युवा कल्याण विभाग होगा। आप युवा कल्याण विभाग में जाएंगे, आप वहाँ खेल समन्वयक बैठते हैं तो आप उनसे जानकारी जुटा सकते हैं कि आपके न्याय पंचायत में खेल कब से शुरू होने हैं। आप अपने गांव का नाम बताएंगे तो वो आपको बता देंगे कि किस तारीख में आपके खेल शुरू होने वाले हैं और आप वहाँ से अपना फॉर्म भी ले सकते हैं। और आपको फॉर्म जहाँ जो खेल का जो स्थान होता है, जिस स्कूल में भी आपके खेल होंगे वहाँ आप जाएंगे तो उस स्थान में भी आपको जहाँ खेल हो रहे होंगे उस स्थान में भी आपको फॉर्म मिल जाएगा। उस फॉर्म को आपको भर के जमा करना होगा, उसके बाद आप वहाँ खेल सकते हैं। तो इस प्रकार से खेल होंगे ये। और दोस्तों अगर मुझे अगर इंटरनेट के माध्यम से या फिर किसी भी माध्यम से किसी भी एरिया में खेलों की तारीख की अगर मुझे खबर मिलती है तो मैं इंटरनेट में वीडियो के माध्यम से आपको दे दूँगा। बाकी मैंने आपको बता दिया है कि किस प्रकार से आप इंटर कॉलेज में जाकर स्पोर्ट्स टीचर से मिलकर आपने जानकारी जुटानी है, अपने वहाँ के डेट पता करना है, किस डेट में आपको खेल होने हैं। तो इस प्रकार से आप खेलों में हिस्सा ले सकते हैं। ज़रूर आप इन खेलों में हिस्सा लीजिए। चाहे आप अंडर फोर्टीन में आते हैं तब भी हिस्सा ले सकते हैं, अंडर सेवनटीन में आते हैं तब भी हिस्सा ले सकते हैं, अंडर ट्वेंटी वन में आते हैं तब भी आप इन खेलों में हिस्सा ले सकते हैं। बाकी जानकारी आप स्पोर्ट्स टीचर से जुटा सकते हैं इन खेलों की जुड़ी हुई। बाकी अगर कोई नई जानकारी अगर निकलेगी इन खेलों की तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में खेलों के ट्रायल की एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।